विचे नेट चनल में अब सभी का सवागत हैं आज को जो गिवन कोश्चन है एक स्क्वेर डिवारड़ बेए 6 माइनस 2x डिवारड़ बे 3 माइनस 5 डिवारड़ बे 2 एक्वान चेड़ू गिवन है फ्रैक्शनल एक्जांपल है तो यह क्वाड़िक एक विश्चन है इसे हम स इसका वैल्यू क्या होते हमें परनाट करना है स्क्वेरिंग में तर से ठीक है तो सबसे पहले सॉलूशन में जो गिवन है वो नोट डाउन कर लेंगे एक स्क्वेर डिवारड़ बेए 6 माइनस 2x डिवारड़ बेए 3 माइनस 5 डिवारड़ बेए 2 इस इक्वाड़ तो 0 यहां पर क्या कर दो whole equations को 6 से इसको multiplication करदो 6 से इसको multiplication करदो 6 से इसको भी multiplication करदो और 0 को भी 6 से multiplication करदो तब यह बनता है 6 यह दोनो कठर जाएगा और यहाँ पर only remaining रहेगा x square okay minus यहाँ पर 6 तूसर यहाँ पर 3 वंजा 3 3 तूसर 6 यहाँ पर 2 इन्टो 2 x मिन्स 4 x रिमेन रहेगा minus यहाँ पर 2 और 3 रहेगा यदर 3 3 फाइसर 15 equals 6 इन्टो 0 मिन्स 0 रहेगा यह फ्रैक्शन सब निकल गया तो अभी हम आसाल इससे हम square इसकर करके इससे solve करेंगे दिको इस square अगर करना है square हमें आज़ ज़ल रखेंगे और minus 4 x आलसो हमें आज़ ज़ल रखेंगे यहाँ पर सम कांस्टन्ट के उसको square याड करेंगे वही के कांस्टन्ट square माइनस भी करेंगे माइनस 15 इक्वल्स 0 या आगे का से तो यहाँ पर के का वैल्यू क्या हो जाता है यह जो मिल्ड़ी टर में 4 वो मिल्ड़ी टरम 4 है यहाँ पर के का वैल्यू मिल्टरम 4 into 1 divided by 2 करो इसको साथ multiplication करो तब यह मिल्टरम का वैल्यू बनता है 2 याणि k इक्वल्स 2 जहाँ भी k दिख रहें उसके जगे में 2 रखेंगे तब यह बनता है x square minus 4 times x plus 2 whole square के का वैल्यू टू रखा स्फेर याज ज़न तो यहाँ पर भी 2 whole square minus 15 is equal to 0 यह जो पार्ट है यह बना x a minus sin a minus 2 whole square complete इसका x minus 2 whole square a minus b whole square की जिसा बना तो अगर अपन किया तो यहनी x1 किया तो x square plus 2 square minus 2 times 2 into x यह minus 4 x लेनेगा तो this equals यह minus 2 whole square means 4 होता है यह आपर right side में यह तो plus होता है यह negative 59 यहाँ भी plus हो जाता है तो x minus 2 whole square is equals to 19 बनता है तो x minus 2 whole square को square root लेलो यहाँ पर भी और equals root 19 है root 19 है उसके भी square root लेलो तभी square root और square ची निकल जाएगा तो x minus 2 is equal to plus or minus square root 19 रहेगा ठीक है तो यह minus 2 whole side मिलो तो x का value हमें 2 plus or minus square root 19 मिल रहेगा तो एक x का value प्लस में मिलेगा 2 plus root 19 और दूसरा मिलेगा x का value 2 minus square root 19 यह दोनो x का value इस equation से मिलेगा तो यह है setup solution क्या मिल रहे है यहाँ पर x का value एक बंडरे 2 plus root 19 दूसरा मिलेगा क्या मिलेगा 2 minus root 19 अगर वीडियो अच्छा लगा तो लेक कर दीजिए और वीचे मैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो तेखने के लिए बहुत बहुत निवाद तैंक यू